Hello everyone, good evening, नमस्कार। agriculture adda247 में मैं मीनाक्षी राठी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो हमारे इस सीरीज़ में जिसका नाम है FCI AG3 Technical, उसमें आपका बहुत स्वागत है। आप सभी को पता है पोस्ट ऑलरेडी आउट हो चुकी है, 581 बहुत लार्ज नंबर में जो है वैकेंसी रिलीज की है एफसीआई ने। तो आप सभी के लिए जो है गोल्डन मौका है, इस गोल्डन मौके को हाथ से बिल्कुल ना जाने दें, अपनी तैयारी एकदम अप टू डेट रखें। चलिए, जो भी लोग हमारे साथ यहाँ पर नए जुड़ रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। जिन लोगों ने अड्डा की ऐप डाउनलोड नहीं की है, आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, टाइपिंग ADDA247। इस ऐप में आपको करंट अफेयर्स मिलते हैं, जॉब अलर्ट्स मिलते हैं, अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड आप इसमें क्विज प्रैक्टिस कर सकते हैं और जितना आप ऐप को यूज़ करते हैं इसमें कॉइन्स मिलते हैं, उन कॉइन्स को आप अड्डा के किसी भी बैच में एनरोल करते टाइम एक्स्ट्रा डिस्काउंट पाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये भी जो है इसका एक अलग ही बेनिफिट है। बात करेंगे आपके बैचेस की, तो आप सभी को पता है आपके एफसीआई टेक्निकल के दो बैचेस रहते हैं। एक में आपके प्री और मेंस दोनों ही सब्जेक्ट कवर किए जाएंगे, जिसमें आपका maths, English, reasoning, whatever your pre subjects are, सभी कवर किए जाएंगे। आपका केवल मेंस बैच अलग है जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं। तो मेंस बैच इससे अलग कैसे कि इसमें प्री के सब्जेक्ट जो है वो काउंट नहीं होंगे। अगर आपको लगता है कि प्री की तैयारी मेरी ऑलरेडी डन है, I am already preparing for it, तो आप केवल मेंस के बैच में भी एनरोल कर सकते हैं। दूसरी तरफ मेरे एग्रीकल्चर महापैक है। एग्रीकल्चर महापैक एक सब्सक्रिप्शन जैसा है, एक बार आपने ये सब्सक्रिप्शन ले लिया तो पूरे साल आप अड्डा की किसी भी लाइव क्लास को अटेंड कर सकते हैं, वीडियो रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हैं, e books, test series, mock test, सब कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाता है। तो चाहे आप IBPS SO की तैयारी कर रहे हैं, एफसीआई की तैयारी कर रहे हैं, नाबार्ड की कर रहे हैं, पूरे साल जितने भी आप एग्जाम देते रहेंगे उन सभी एग्जाम्स की क्लासेस आपको इसमें मिलती रहेंगी। तो ये इसका बेनिफिट है। प्राइसेस दोनों ही बैचेस के आपके यहाँ रिवील्ड है। इसका रहेगा 2299 और इसका रहेगा 7359। अगर आप इस कोड का यूज़ करते हैं, और कोड क्या है, कोड है Y448। तो ये हो गई आपकी बैचेस की बात। एंड अब चलते हैं डायरेक्टली अपने जो है स्लाइड पर, है ना। तो आज हम किसके पेस्ट पढ़ने वाले हैं, आज हम वीट के पेस्ट के बारे में पढ़ने वाले हैं।
आ, नहीं रिया, कल क्लास रीशेड्यूल नहीं हुआ था। कल रात को आ, सात बजे के बाद कोई भी क्लासेस नहीं थी अड्डा 24/7 पर। तो आप सभी की जो क्लास है वो संडे को जो है रीशेड्यूल हुई है। चार से पाँच जो हमारी रेगुलर क्लास का टाइम होता है उसी टाइम पर रीशेड्यूल हुई है। ओके एंड वेलकम हेमा। चलिए, तो आज हम insect pest of wheat पढ़ने वाले हैं, यानी कि गेहूं में कौन से कौन से इंसेक्ट पेस्ट हैं जो कि इम्पॉर्टेंट है। देखिए, गेहूं में ज़्यादा इंसेक्ट्स नहीं है राइस की तरह, इसमें दो चार ही जो है मेजर इंसेक्ट्स होते हैं, लेकिन इसमें जो मेजर डिजीज़ है वो yellow rust, brown rust, black rust है और इनको जो है आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पैथोलॉजी का पोर्शन हीना मैम आपका कवर करवाती हैं, बट एज एन आपको पता तो होना चाहिए कि पढ़ना क्या है, तो वो आप लोग जो है बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा। आज हम यहाँ क्या पढ़ने वाले हैं, हम वीट के इंसेक्ट पेस्ट पढ़ने वाले हैं। कौन से इंपॉर्टेंट और मेजर पेस्ट हैं वीट में जो अटैक करते हैं, जो हमारा एरिया ऑफ कंसर्न है, जिन्हें हमें कंट्रोल करना होगा, राइट। तो चलिए, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, फोटोग्राफ आ चुकी है और फटाफट से आइडेंटिफाई कीजिए कि ये कौन सा इंसेक्ट है। Which insect is it this? Identify कीजिए। अरांशुल, I guess बच्चे इससे कम फीस में आपको कोई भी इतने बैचेस नहीं देता, और बैचेस देता होगा तो इतना कंटेंट फॉर श्योर नहीं देता होगा, है ना। हमें भी पेमेंट मिलनी है भाई, हमारा भी परिवार चलाना है। दे आर जस्ट मिनिमल, इससे कम आ, मैंने किसी का नहीं देखा है। एंड मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैंने जब अपनी ग्रेजुएशन में एक बैच लिया था लाइक दिस ओनली, भैया उन्होंने एंटो में सिर्फ स्टोरेज पेस्ट के कुछ नोट्स दे दिए थे, एक दो नोट्स मुझे उसके दे दिए थे मेजर मेजर क्रॉप के, जैसे कि राइस का दे दिया, शुगर केन का दे दिया, ऐसे मेजर जो क्रॉप है उनके पेस्ट दे दिए थे। एंड दे वर लाइक हो गया खत्म, इतना ही था। So you are getting the well content here, पूरा डिटेल्ड कंटेंट आपको मिल रहा है यहाँ पर। उसकी थोड़ी सी तो लाइक वो कीजिए, क्या कहते हैं, इम्पोर्टेंस रखिए, राइट। राइस वीविल क्यों होगा भैया? मैंने शुरू में बोला है आप सभी को, आज हम वीट के इंसेक्ट पढ़ रहे हैं, हम गेहूं के इंसेक्ट पढ़ रहे हैं, तो राइस वीविल क्यों होगा? वीट वीविल होगा, सिंपल सी बात है, है ना। तो चलो ये सभी को समझ में आ गया कि ये वीविल है। I am good, I am like impressed by you, ठीक है। सो Then answer is gujiya weevil, ठीक है। तो ये वीट क्रॉप में जो है काफी इंपॉर्टेंट पेस्ट है, काफी अटैक करता है, लेकिन इसका नाम वीट विविल ना होकर क्या है, गुजिया विविल है, है ना। तो गुजिया आप सभी लोग खाते हैं, राइट। तो फटाफट से ये भी मैम को बता दीजिए कि जो गुजिया आप खाते हैं उसकी जो लेयर बनाई जाती है, मैदा की लेयर ऊपर की बनाई जाती है, वो कौन से वीट से बनाई जाती है? Triticum aestivum, Triticum durum, Triticum dicoccum, कौन से वीट से बनाएंगे आप उसकी ऊपर की लेयर? साथ ही साथ आपको हमेशा फिर ये याद रहेगा गुजिया वीविल किसका इंसेक्ट है, वीट का इंसेक्ट है, राइट। तो फटाफट से बताइए ऊपर की जो लेयर है गुजिया की वो किस से बनती है? ट्रिटिकम एस्टिवम से, डाइकोकम से, ड्यूरम से? बताइए फटाफट से। Waiting for the answer. Macaroni wheat कौन सा होता है? मैक्रोनी वीट ही जो है आपका मैदा बनाने में ज्यादा काम आता है, विच इज ट्रिटिकम ड्यूरम, ठीक है। ट्रिटिकम ड्यूरम ज्यादा काम आता है, बिस्किट्स बनाने के काम आता है, पास्ताज बनाने के काम आता है। मैक्रोनी वीट इसको कहा जाता है, इसी से ज्यादातर मैदा बनती है। तो गुजिया की जो ऊपर की लेयर है वो ट्रिटिकम ड्यूरम से बनती है, जो कि वीट की टेट्राप्लॉइड वेराइटी है, ठीक है। तो गुजिया वीविल किसका इंसेक्ट है? वीट का इंसेक्ट है, ठीक है। चलिए moving to the another question. अगला क्वेश्चन, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? अब this is important, scientific name तो इंपॉर्टेंट है ही। तो गुजिया वीविल का साइंटिफिक नेम क्या है बताइए फटाफट से। गुजिया वीविल का साइंटिफिक नेम क्या है? टेनिमिकस इंडिकस है, इटोफिलस ग्रेनेरिस है, साइटोफिलस ओराइजी है, या फिर कार्थेमस टिंक, टिंक्टोरियस है। What is the scientific name of Gunjia weevil? Gunjia नहीं, एक्चुअली वो गुजिया है, एन खत्म है उसमें, राइट। तो गुजिया वीविल का साइंटिफिक नेम क्या है? गुजिया वीविल का साइंटिफिक नेम है टेनिमिकस इंडिकस, ठीक है। तो गुजिया हमारे ज्यादातर होली के फेस्टिवल पे आती है वैसे तो, लेकिन मिठाई है तो फेस्टिवल्स में आती है। सबसे ज्यादा फेस्टिवल्स कहाँ मनाए जाते हैं? इंडिया में मनाए जाते हैं। तो इसके नाम में क्या आता है? इसके नाम में इंडिकस आता है, ठीक है। तो गुजिया इंडियन डिश है, इसके नाम में इंडिकस आता है। टेनिमिकस इंडिकस जो है, यानी कि टाइनी टाइनी गुजिया अगर आप खाएंगे होली पे तो मजा आ जाएगा, है ना। तो टेनिमिकस इंडिकस जो है गुजिया वीविल का नाम है। आंसर क्या होगा? ए आपका आंसर होगा। चलिए मूविंग टू अनदर क्वेश्चन, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए, at which stage of crop gujiya weevil attacks? Gujiya weevil crop की किस स्टेज पर अटैक करता है? सीडलिंग स्टेज पर अटैक करेगा। सीडलिंग, अ, जो लॉन्गर देन 6 सेंटीमीटर, यानी कि सीडलिंग स्टेज है लेकिन 6 सेंटीमीटर से लंबा हो चुका है, थोड़ा बड़ा हो चुका है, उस पर अटैक करेगा। ओल्डर प्लांट्स पर अटैक करेगा, जो पूरे ग्रोन अप हैं, एडल्ट हैं, ओल्ड हो चुके हैं, उन पर अटैक करेगा, या फिर फ्लावर को, फ्ला-, प्लांट को फ्लावरिंग स्टेज पर अटैक करेगा। तो गुजिया वीविल किस समय क्रॉप पर अटैक करता है? तो गुजिया वीविल जनरली जो है आपका सीडलिंग स्टेज पर अटैक करता है, ठीक है, सीडलिंग स्टेज पर अटैक करता है। जो सीडलिंग्स 6 सेंटीमीटर से कम के होते हैं, लेस देन 6 सेंटीमीटर्स, यानी कि जब वो बहुत छोटी स्टेज पर होता है, बहुत नन्हा मुन्ना सा पौधा होता है, ये गुजिया वीविल तभी उसको डिस्ट्रॉय करने आ जाता है। तो इस टाइम पर ये जो पौधा होता है काफी टेंडर होता है, है ना, और गुजिया वीविल जैसे ही अटैक करता है ये वहीं के वहीं मर जाता है, आगे नहीं पनप पाता है। तो ऑफकोर्स हमारा प्लांट स्टैंड कम हो जाएगा, प्लांट स्टैंड कम हो जाएगा तो हमारी पर एकड़ की यील्ड जो है वो कम हो जाएगी, है ना। तो ये सीडलिंग स्टेज पर अटैक करता है, काफी छोटे पौधों को अटैक करता है, राइट। चलिए मूविंग टू अनदर क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है गुजिया वीविल के बारे में, लेट्स सी फटाफट से। It lays its egg, egg कहाँ पर देगा? लीफ के ऊपर देगा, लीफ के नीचे देगा, over the leaf, under the leaf, या फिर सॉइल में देगा, या विदर्ड लीफ, जो टूटी हुई लीफ होती है, सूखी हुई लीफ होती है, जो ग्राउंड पर पड़ी हुई होती हैं, उन पर ये अंडे देने वाला है। तो it lays its egg where, ये अपने अंडे जो है कहाँ देता है? लीफ के ऊपर, लीफ के नीचे, सॉइल सरफेस पर, या फिर विदर्ड लीव्स में। कहाँ पर ये अपने अंडे देगा? एनी गेसेस? चलिए, so we have some guesses. Soil. Good evening Vibha. So the answer is over the leaf. सोच रहे होंगे ना, मैम ने क्वेश्चन पूछा तो कहीं और ही देता होगा, लीफ पे तो सभी देते हैं, है ना, पर ऐसा नहीं है, ये ओवर द लीफ ही जो है अंडे देता है। तो, आ, बहुत ही सिंपल सीधा सा आंसर है इसका, A will be the answer, over the leaf. ठीक है, चलिए next question, pupation period of gujiya weevil. Gujiya weevil का प्यूपेशन पीरियड कितना रहता है? प्यूपेशन पीरियड का क्या मतलब है? यानी कि, आ, जो ये प्यूपल स्टेज में जाता है, है ना, लार्वल से प्यूपल स्टेज में जाएगा, फिर एडल्ट स्टेज में आएगा। तो प्यूपल स्टेज में ये लगभग कितने दिनों के लिए रहता है? रेस्टिंग स्टेज में ये लगभग कितने दिनों के लिए रहता है? 1 मंथ के लिए रहेगा, 1 वीक के लिए रहेगा, 15 दिनों के लिए रहेगा, या 2 महीने के लिए रहेगा? तो इसको कितनी छुट्टियां चाहिए, कितना रेस्ट चाहिए? 1 महीने का, 2 महीने का, 1 हफ्ते का, या फिर केवल 15 दिनों का। ठीक है, चलिए, so the answer is D, moth. ठीक है, moth will be the answer. तो, uh, sorry what I am speaking, moth नहीं month, 2 months will be the answer. ठीक है, तो लगभग लगभग 2 महीने का इसमें रेस्टिंग पीरियड चाहिए होता है। तो ये 2 महीने प्यूपल स्टेज में रहता है, तब ये एडल्ट में चेंज होता है। So the answer will be 2 months, 2 months will be the answer. चलिए next question, control of the insect. Control के लिए आप क्या यूज करेंगे गुजिया वीविल के लिए? कार्बरिल का यूज करेंगे, मेटासिस्टॉक्स का यूज करेंगे, थायरम का यूज करेंगे या डीडीवीपी का यूज किया जा सकता है। गुंजिया वीविल के कंट्रोल के लिए किसका यूज करना जो है मुनासिब रहेगा? कार्बरिल का यूज करना, मेटासिस्टॉक्स को यूज करना है, थायरम को यूज करना है या फिर डीडीवीपी का यूज करना पड़ेगा हमें गुजिया वीविल को कंट्रोल करने के लिए। तो गुजिया वीविल के कंट्रोल करने के लिए जो है आपको कार्बरिल का यूज करना पड़ेगा। ठीक है, A will be the answer, carbaryl. ठीक है, तो कार्बरिल यूज किया जाता है गुजिया वीविल को पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखने के लिए। चलिए तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। तो before going to the question, ये जो है आपकी पूरी गुजिया वीविल की कहानी है। तो कहानी इसकी एक बार हम अच्छे से पढ़ लेते हैं ताकि कुछ क्वेश्चंस में जो नहीं ट्रांसफॉर्म हुए हैं वो चीजें या वो पॉइंट जो है हमसे स्किप ना हो, राइट। तो गुजिया वीविल मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? टाइनेमिकस इंडिकस जो है इसका साइंटिफिक नेम है। वीविल है तो किस फैमिली से बिलोंग कर, करता है? कर्किलिनिडी फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक है, तो कर्किलिनिडी फैमिली से ये बिलोंग करता है। सारे वीविल्स इसी फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो इसको आप इजीली याद रख सकते हैं। और ये कई बार पूछा जाता है क्योंकि इस फैमिली का नाम थोड़ा सा अजीबोगरीब है, तो ये क्वेश्चन में अक्सर पूछा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पर आएगा। इसका अगर हम आ, बात करें कि इसकी जो आ, शक्ल कैसी होती है या फिजियोलॉजी कैसी होती है, तो ये ग्रेश ब्राउन कलर का विविल होता है, है ना, ब्राउन कलर का हमने देखा था, और लगभग लगभग 5 mm लॉन्ग होता है, यानी कि 5 mm लंबा ये इंसेक्ट होता है। ठीक है, डैमेज सिम्टम क्या है इसके? डैमेज सिस्टम, सिम्टम है seedling stem severed and wilting, plant laying on ground. तो ऑफ कोर्स ये जो सीडलिंग स्टेज पर इफेक्ट करेगा तो प्लांट जो है सीवियरली अफेक्ट होते हैं और विल्ट हो जाते हैं, यानी कि सूख जाएंगे और ग्राउंड पर गिर जाएंगे, ठीक है। So wilting in plant lying on the ground, फिर वो ग्राउंड पर गिर जाएंगे आफ्टर सम टाइम जब इसका अटैक पूरा जो है ज्यादा हो जाएगा। इसमें अगर हम प्यूपल स्टेज तो मैंने आप लोगों की बता ही दी थी। हाँ, एग्स वाला आंसर जो है was not correct. Yes, you all were right I guess. Eggs जो है इसके सॉइल में ही रहेंगे, ठीक है। तो एग्स वाले क्वेश्चन को करेक्ट कर लीजिएगा, उसमें ओवर the leaf नहीं आएगा, उसमें सॉइल क्लोड्स आंसर आएगा, क्योंकि ये एग जो है सॉइल में दे रहा है और लगभग 80 एग्स पर फीमेल दे रहा है, ठीक है। लगभग लगभग 80 अंडे पर फीमेल जो है प्रोड्यूस किए जाते हैं। Eggs are given in the soil, ठीक है। और इसका प्यूपेशन का मंथ कौन सा होता है, रेस्टिंग मंथ कौन सा होता है? अप्रैल से मई जो है इसका रेस्टिंग मंथ होता है, प्यूपेशन पीरियड होता है। उसके बाद ये एडल्ट में चेंज हो जाता है, ठीक है। मैनेजमेंट के लिए इसमें डीप प्लॉइंग भी की जा सकती है। कब की जाएगी? अप्रैल और मई के मंथ में की जाएगी, जब प्यूपेशन होती है तो तब आप इसमें डीप प्लॉइंग कर सकते हैं। प्यूपा जो है बाहर आ जाते हैं, बाहर आने के बाद गर्मी के कारण जो है वो मर जाते हैं, डेसिकेट हो जाते हैं, उनका मॉइस्चर उड़ जाता है, ठीक है। तो डीप प्लॉइंग भी इसमें आप कर, कर सकते हैं। केमिकल कंट्रोल आपको बता ही दिया था, कार्बोरिल का यूज किया जा सकता है। Dusting of the soil with the carbaryl, उसकी डोसेज क्या रहेगी? 10 से 12 केजी पर एकड़, 10 से 12 किलो पर एकड़ जो है उसकी डोसेज रहेगी कार्बोरिल की, ठीक। तो ये जो है पूरी कहानी है आपकी गुजिया विविल की, जो हमने पीछे कुछ तो क्वेश्चंस फॉर्म में कर दी थी, क्वेश्चन करेक्ट कर लीजिएगा। इसके एग जहां हमने आंसर में लिखा था ओवर the leaf, उसको सॉइल कर लीजिएगा। एंड इसका जो प्रिपरेशन पीरियड है वो अप्रैल मई में होता है, जिसके लिए हम डीप प्लॉइंग कर सकते हैं इसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए। केमिकल कंट्रोल के लिए कार्बोरिल का यूज किया जा सकता है। साइंटिफिक नेम टैनिमिकस इंडिकस है, फैमिली कर्कुलिनिडी है और ऑर्डर कौन सा है? कोलियोप्टेरा है। सारे आपके बीटल्स और वीविल्स जो है कोलियोप्टेरा ऑर्डर से ही बिलोंग करते हैं। तो ये जो है पूरी कहानी है आपकी गुजिया वीविल की, राइट। चलिए, तो गुजिया वीविल की कहानी खत्म हो गई। नेक्स्ट कहानी शुरू होती है इस पेस्ट से, ठीक है। तो ये भी जो वीट का है काफी इंपॉर्टेंट पेस्ट है, आपकी वीट क्रॉप में काफी अटैक करता है। तो इसकी शक्ल देखकर बताइए इस पेस्ट का नाम क्या है। तो in the photograph you have seen, seen all the insect. तो इन इंसेक्ट को हम क्या नाम देंगे, आइडेंटिफाई कीजिए। Which is this insect, इस इंसेक्ट का नाम क्या है, आइडेंटिफाई द इंसेक्ट।
एनीवन? ये फोटोग्राफ्स मैंने आप सभी को दिखाई हुई हैं। यस, टर्माइट्स। तो ये क्या है? टर्माइट्स हैं, ठीक है। तो वेरी, ये बिल्कुल चींटियों जैसे ही दिखते हैं, जस्ट लाइट इन कलर, और थोड़े कुछ डिफरेंट होते हैं चींटियों से, बट थोड़ा चींटियों जैसा ही इनका जो है, अ, बॉडी रहती है, लेकिन चींटी से बहुत छोटे होते हैं। चींटी आप नेकेड आई से देख पाते हैं, टर्माइट्स उससे काफ़ी छोटी होती है, आपको काफ़ी ध्यान लगा के देखना पड़ेगा टर्माइट्स को, ठीक है। तो ये क्या है? टर्माइट्स हैं। टर्माइट्स का ऑर्डर मैम को फटाफट बताइए, टर्माइट्स किस ऑर्डर से बिलोंग करती हैं? टर्माइट्स किस ऑर्डर से बिलोंग करेंगी? टर्माइट्स आपकी आइसोप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। किससे करती हैं? आइसोप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं, राइट। तो नेक्स्ट देख लेते हैं क्या क्वेश्चन इसके लिए पूछा जाएगा। ऑफ कोर्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है? Scientific name. तो साइंटिफिक नेम क्या है आपकी टर्माइट्स का जो वीट में अटैक करती है स्पेसिफिकली, ठीक है। ओडोंटोटर्मिस एंड माइक्रोटर्मिस दोनों ही इसके नाम है। तो दोनों ही जो ये स्पीशी है ये वीट में अटैक करती हैं, ठीक है। तो दोनों स्पीशीज वीट में अटैक करती हैं, माइक्रोटर्मिस भी ओडोंटोटर्मिस भी, और ओबेसी जो है इनके पीछे लगाया जाता है ना। टर्माइट है तो बहुत छोटा सा इंसेक्ट, लेकिन इसके नाम में मोटापा आ जाता है, है ना। तो इसमें ओबेसी या ओबेसस लगाया जाता है। माइक्रो टर्मिस एंड ओडोंटोटर्मिस दोनों ही स्पीशीज वीट में आती हैं। So the answer will be both. Answer क्या होगा? Both will be the answer in reference to wheat, ठीक है। चलिए then next is family of the termites. तो ऑर्डर तो पता है, फैमिली फटाफट बताइए, टर्माइट्स की फैमिली कौन सी होती है? सिफेनोप्ट्रा, टर्मिटिडी, फाज्मिडा या फिर हिमनोप्ट्रा। कौन सा जो है फैमिली है टर्माइट्स की? टर्माइट्स की फैमिली क्या है? Very easy to answer. Anand, Hindi language में बैच नहीं है क्योंकि आ, मतलब मैंने अपनी पूरी ग्रेजुएशन इंग्लिश में करनी है, तो अगर आप चाहते हैं तो गूगल से ट्रांसलेट करके यहाँ पे रखा जा सकता है, बट आई हैव ट्राइड। तो वो क्या करते हैं, वो सेम हिमनोप्ट्रा को बस हिंदी में लिख देते हैं, हिमनोप्ट्रा, प्रॉपर उसका जो है ट्रांसलेशन नहीं करते हैं, तो ये जो है प्रॉब्लम रहती है, ठीक है। तो उसका कोई फायदा नहीं होता है। आप लोगों को प्रॉपर टर्मो-, टर्मिनोलॉजी जो चाहिए हिंदी में तो वो जो है अवेलेबल नहीं हो पाएगी, क्योंकि इनकी साइंटिफिक टर्मिनोलॉजीज मुझे हिंदी में नहीं आती हैं बच्चे। To be honest and frank, मैं आपको कोई लाइक झूठे वादे नहीं करूंगी। यस, कंटेंट आपको बहुत अच्छा मिलेगा, कंफ्यूजन्स क्रिएट होंगे तो डाउट भी क्लियर होंगे, लेकिन हिंदी की टर्मिनोलॉजीज मुझे बिल्कुल नहीं आती है एग्रीकल्चर से रिलेटेड, क्योंकि मैंने पूरी जो अपनी ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन सब जो है इंग्लिश लैंग्वेज में ही किया है, ठीक है। चले तो टर्मिटिडी फैमिली से ही बिलोंग करता है। बहुत इजी जो है ये क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। ऑर्डर भी चलो आ ही गया है, तो टर्माइट्स का ऑर्डर क्या होता है? आइसोप्टेरा, है ना, ये हम ऑलरेडी बता चुके हैं। तो टर्माइट्स किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं? आइसोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, ठीक। तो आइसोप्टेरा यानी कि आइसो का मतलब होता है सिमिलर, जिसके आगे और पीछे के पंख सिमिलर होते हैं, fore wings and hind wings, उनको आइसोप्टेरा ऑर्डर में डालते हैं। अब आप कहेंगे मैम टर्माइट्स के पास तो पंख ही नहीं होते हैं, तो टर्माइट्स की वर्कर्स के पास पंख नहीं होते, लेकिन टर्माइट्स की क्वींस के पास पंख जरूर होते हैं, है ना। तो आइसोप्टेरा ऑर्डर से ये बिलोंग करते हैं। चलिए आते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। सेक्सुअली एक्टिव फीमेल को हम क्या कहेंगे? टर्माइट्स में अगर कोई फीमेल है जो सेक्सुअली एक्टिव है, यानी कि प्रोजनीज पैदा कर सकती है, रिप्रोडक्शन कर सकती है, तो ऐसी फीमेल को क्या कहा जाता है टर्माइट्स में? सुपीरियर फीमेल कहा जाता है, क्वीन कहा जाता है, वर्कर कहा जाता है या सोल्जर कहा जाता है। सेक्सुअली एक्टिव फीमेल को आप टर्माइट्स की लैंग्वेज में क्या कहेंगे? सुपीरियर फीमेल कहेंगे, क्वीन कहेंगे, वर्कर कहेंगे या सोल्जर कहेंगे? क्वीन, हम्म, रानी। So yes, queen is the right answer. Queen जो है बिल्कुल सही जवाब है। जो सेक्सुअली, अ, एक्टिव फीमेल्स होती हैं, जो रिप्रोड्यूस कर सकती हैं, उनको क्वींस कहते हैं। यही सेम रूल आपकी जो है, अ, बीज में भी सेम रूल होता है। जो सेक्सुअली एक्टिव फीमेल होती है, अ, जो फर्टाइल होती है, उसके क्वीन कहा जाता है। बट यहाँ इंपॉर्टेंट एक चीज़ है, वो क्या है कि यहाँ पर जब इनको नई कॉलोनी बसानी होती है कहीं पर, तो कुछ फीमेल्स को जो है ये अलाउ करते हैं कि यू कैन रिप्रोड्यूस टू, तो उनका जो है एक और नाम होता है, ठीक है। So hopefully I have given in the, uh, question, otherwise last में बता ही देंगे, ठीक है, वरना मैं पहले बता देती हूँ, क्वेश्चन बाद में आ जाता है तो फायदा नहीं होता। चलिए, मैंडिबल्स रिलेटिवली स्मॉल, इनमें मैंडिबल्स जो है रिलेटिवली स्मॉल होते हैं। They collect food and feed queens, soldier and newly hatched young ones. तो ये जो है जिनकी बात हो रही है, इनके मैंडिबल्स थोड़े स्मॉल हैं रिलेटिवली, और ये सबके लिए खाना एकत्रित करके लाती है, सबको फीड करती है। क्वीन को भी फीड करती है, क्वीन के बच्चों को भी फीड करती है, सोल्जर्स को भी फीड करती है। तो ये किसके बारे में बात हो रही है? सुपीरियर फीमेल की बात हो रही है, क्वीन की बात हो रही है, वर्कर की बात हो रही है या सोल्जर की बात हो रही है? तो ये जो है आपके वर्कर की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? वर्कर की बात हो रही है, ठीक है।
चलिए, so the answer will be C, worker. तो ये वर्कर की बात हो रही है। वर्कर भी क्या करती है? साफ सफाई का काम करती है, सबके लिए खाना लाने का काम करती है, सबको फीड करने का काम करती है। तो ये वर्कर बी की काम है। सोल्जर क्या करेगा? सोल्जर रक्षा करेगा, सोल्जर का काम रक्षा करना है। So dash are whitish yellow soft bodied flat and wingless. ठीक है, कौन सी, किसके बारे में बात हो रही है? जो वाइटिश इन कलर है, सॉफ्ट बॉडी है, लेकिन थोड़ी सी फ्लैट है, ठीक है, विंगलेस है यानी कि इसके पास विंग्स प्रेजेंट नहीं है, इंजीरियस टू क्रॉप, और ये वाली स्टेज जो है, ये वाली स्टेज इंजीरियस टू क्रॉप्स होती है, यानी कि क्रॉप्स पर ज्यादातर यही स्टेज फीड करती है। तो ये कौन सी, किसके बारे में बात हो रही है? सुपीरियर फीमेल के बारे में, क्वीन के बारे में, वर्कर के बारे में या फिर सोल्जर के बारे में? ये स्टेज जो इंजीरियस टू क्रॉप होती है, वाइटिश इन कलर होती है, विंगलेस होती है, यानी कि इसके पास विंग्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो आंसर क्या होगा इसका? फिर से आंसर होगा आपका सी, वर्कर बी। वर्कर बी ही जो है आपके, अ, ऐसी, अ, जो इंजीरियस टू क्रॉप है और, अ, क्रॉप्स पर फीड करती है। So C will be your answer, worker bee. Sorry, it's not bee, it's termites. Then next is chemical control of termites. Chemical control of termites के लिए क्या-क्या यूज किया जा सकता है? Fumigation of ant hill with carbon disulphide और क्लोरोफॉर्म। फ्यूमिगेशन किया जा सकता है कार्बन डाइसल्फाइड का और क्लोरोफॉर्म का, अ, मिक्सचर का। सीड ट्रीटमेंट किया जा सकता है क्लोरोपायरीफोस का, या फिर दोनों का यूज किया जा सकता है, बोथ, या फिर किसी का भी यूज टर्माइट्स के कंट्रोल के लिए नहीं किया जा सकता है, नन। तो आंसर क्या होगा इसमें? What will be the answer? So the answer will be both. Both will be, uh, correct कर लीजिएगा इसको। So both will be the answer. Fumigation भी कर सकते हैं और आप सीड ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं, दोनों ही टर्माइट्स को कंट्रोल करने में काम आएंगे। क्लोरोपायरीफोस का यूज कर सकते हैं, कार्बन डाइसल्फाइड का यूज कर सकते हैं या क्लोरोफॉर्म मिक्सचर का यूज भी कर सकते हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पर? Both will be your answer. Both can be used as chemical control for termites in wheat. गेहूं में केमिकल कंट्रोल के लिए इन स्टेप्स का यूज किया जा सकता है। ठीक, चलिए फिजिकल कंट्रोल की बात करें तो फिजिकल कंट्रोल इसका क्या है? Locating the termitarium and digging out the queen. Termitarium क्या है? टर्माइट्स के घर को टर्मिटेरियम कहा जाता है। तो टर्माइट्स का घर ढूंढिए, घर में से क्वीन ढूंढिए, क्वीन को डिस्ट्रॉय कर दीजिए। अगर आपने रानी को मार दिया तो चेस के गेम की तरह यहाँ भी गेम जो है ऑल ओवर हो जाता है। राजा तो वैसे भी उसका जो है कमजोर ही होता है ना। तो, अ, फिजिकल कंट्रोल के लिए आप क्या कर सकते हैं, क्वीन को जो है अगर आप डिस्ट्रॉय कर देते हैं तो वहाँ से ये कॉलोनी जो है चली जाती है। ये बिना रानी के रहना पसंद नहीं करते, बिना क्वीन के रहना पसंद नहीं करते हैं। तो अगर आपने एक बार क्वीन को डिस्ट्रॉय कर दिया तो इनका परमानेंट इलाज हो जाएगा। क्वीन को आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या है, क्वीन थोड़ी सी बड़ी होती है साइज में, और जहाँ ये वाइट और क्रीमिश कलर के होते हैं वो थोड़ी ब्राउन, डार्क ब्राउन कलर की होती है, पिगमेंटेड होती है, साइज में बड़ी होती है और उसके पास विंग्स प्रेजेंट होते हैं। तो यू कैन इजीली आइडेंटिफाई कि ये क्वीन है, ठीक है। तो क्वीन को जब डिस्ट्रॉय कर देंगे तो इसका परमानेंट इलाज हो जाएगा, टर्माइट्स दोबारा नहीं आएंगी, कॉलोनी नहीं बनेगी, ठीक है। दैट्स ऑल. आज हम, आ, आपके वीट में जो है यही दो इंसेक्ट हैं जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं कंट्रोल पॉइंट ऑफ व्यू से या entomology पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी छोटे मोटे इंसेक्ट इसमें आते रहते हैं लेकिन उनको कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है, वो इतनी ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाते जितने ये दो इंसेक्ट पहुंचाते हैं, ठीक है। तो ये दो इंसेक्ट जो है वीट की जो क्रॉप है उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अब वो क्वेश्चन नहीं आया है तो मैं बता देती हूँ कि अगर टर्माइट्स को अपनी नई कॉलोनी बसानी है, है ना, तो उसमें एक ही जो क्वीन है वो रिप्रोड्यूस करेगी तो बहुत टाइम लगने वाला है पूरी कॉलोनी सेट करने में। तो उस टाइम पर ये कुछ फीमेल्स को अलाउ करते हैं कि वो भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं ताकि कॉलोनी जो है जल्दी स्टेब्लिश हो, कॉलोनी की पॉपुलेशन बन जाए। तो उन फीमेल्स को सप्लीमेंट्री फीमेल्स कहा जाता है। सप्लीमेंट्री फीमेल्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी पॉपुलेशन बढ़ाने के लिए हमें सप्लीमेंट की ज़रूरत है, सहारे की ज़रूरत है, सपोर्ट की ज़रूरत है। तो उन क्वींस, उन फीमेल्स को जो उस टाइम पर यूज़ की जाती हैं बच्चे पैदा करने के लिए, पॉपुलेशन बढ़ाने के लिए, उनको सप्लीमेंट्री फीमेल्स कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो फिनोमेना है ये आपको बीज में देखने को नहीं मिलेगा, ये केवल टर्माइट्स में देखने को मिलता है। बाकी अगर आपको टर्माइट्स फुल डिटेल में पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, तो जो हमने क्लासिफिकेशन की क्लासेस की हैं, क्लासिफिकेशन की क्लास में आइसोप्ट्रा ऑर्डर में जो हमने पढ़ा है टर्माइट्स के बारे में, कौन सी कैसी दिखती है, वर्कर भी कैसी दिखती है, सोल्जर्स कैसे दिखते हैं, कैसे इनकी कॉलोनी चलती है, किसका क्या काम होता है, वो पूरा डिटेल में हमने वहां पर किया हुआ है। You can see the class. That's all for today. आज के लिए इतना ही। सैटरडे इज uh, मतलब थोड़ा छोटी सी क्लास हो गई है हमारी, क्योंकि बीच में ज़्यादा इंसेक्ट थे ही नहीं।
तो छोटी सी क्लास लेकिन प्यारी सी क्लास है, तो अगर क्लास पसंद आई हो तो ज़रूर पसंद कीजिएगा, यानी कि लाइक कीजिएगा, क्योंकि मन मन में पसंद करके मैम को नहीं पता चलेगा जब तक यहाँ पर लाइक नहीं दिखेंगे। तो अगर पसंद आई हो तो क्लास को ज़रूर लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा विद योर फ्रेंड्स। ज्ञान बांटने से बढ़ता है, क्योंकि अगर आप किसी के साथ कोई चीज़ शेयर करेंगे तो चार चीज़ें डिस्कस करेंगे, चार चीज़ें वो आपसे सीखेंगे, चार चीज़ें आप उनसे सीखेंगे और लर्निंग का प्रोसेस जो है ऐसे ही चलता रहेगा। ठीक है, thank you so much for today and now let's go to अड्डा की साइट। तो अड्डा का टूर तो बनता है भैया, कल की छुट्टी है तो अड्डा का एक टूर तो कर लेते हैं, है ना। So let's go on the अड्डा का टूर। नाम अच्छा है वैसे अपना, है ना, अड्डा। सर जब आप अड्डा की कोई अपनी साइट खोलेंगे, गूगल पर टाइप करेंगे A double D A two four seven, तो आपको इस तरीके की जो है वेबसाइट दिखाई देगी। इस साइट में आपको नीचे जाना है थोड़ा सा, चलिए यहीं पर टाइप कर सकते हैं आप, ठीक है। तो हम एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं, हम एग्रीकल्चर के ही टाइप करेंगे FCIAG3 and let's write technical also, right. तो जैसे ही आप यहाँ पर FCIAG3 Technical करेंगे तो आपको यहाँ पर FCIAG3 Technical से रिलेटेड चीज़ें दिखने लगेंगी, उसके टेस्ट सीरीज, उसकी ई बुक्स, उसके बैचेस, वो सब सारी चीज़ें यहाँ पर दिखने लगेंगी। टेस्ट सीरीज भी है, आप वीडियो कोर्सेज भी देख पाएंगे, है ना, तो ऑनलाइन क्लासेस भी देख पाएंगे। तो ऑनलाइन क्लासेस, वीडियो रिकॉर्डेड जो भी आपका यहाँ पर अवेलेबल होगा वो सब आप देख पाएंगे। तो अगर आप एफसीआई के लिए सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं और अड्डा 24/7 के साथ जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। हमारी FCIAG3 की जो बुक्स किट है इसमें आपकी रीजनिंग, क्वांट्स, इंग्लिश, ये प्री के जो भी एग्जाम्स हैं वो पूरे यहाँ पर कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो प्री क्लियर करेंगे तभी मेंस तक पहुंचेंगे। और प्री के लिए देखिए सबसे ज्यादा आपको प्रैक्टिस की जरूरत है। मैथ्स के चार कंसेप्ट सेम हैं, वो सेम ही रहने वाले हैं, लेकिन सिलेक्शन किसका होगा, जो प्रैक्टिस ज्यादा करेगा, जिसकी टाइम स्पीड अच्छी होगी, जिसकी कैलकुलेशन स्पीड अच्छी होगी। और वो कैसे अच्छी होगी, वो केवल प्रैक्टिस से ही अच्छी होगी। प्रैक्टिस के लिए आपको ऑफकोर्स टेस्ट सीरीज या किसी भी एमसीक्यूज की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं Y448, Y448 के साथ यहाँ पर S लगाना है क्योंकि हम टेस्ट सीरीज या ई बुक्स में हमेशा S का यूज करते हैं। तो इसका प्राइस जो है 1399 से घटकर कितना हो जाएगा, एक हजार एक सोलह रुपए हो जाएगा, ठीक है।
सॉरी एक हज़ार एक सौ इकसठ रुपया हो जाएगा। तो आपको जो है इसमें डिस्काउंट मिलता है सेवनटीन परसेंट का अगर आप कोड यूज करते हैं Y four four eight S. Same is with the batches, अगर आप एफसीआई का बैच लेते हैं तो एस को हटा देना है, कोड को यूज करना है which is Y four four eight. Batches आपके दोनों तरीके के हैं, प्री और मेंस मिलाकर है। अगर आपको, अ, सभी सब्जेक्ट पढ़ने हैं, आपको लगता है आप ऑलरेडी बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, आपके मैथ्स इंग्लिश रीजनिंग क्लियर है, तो आप केवल मेंस का बैच भी एनरोल कर सकते हैं। दैट्स ऑल फॉर टुडे, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं मंडे को सुबह अपने ग्यारह बजे की क्लास में, जहां हम हॉर्टिकल्चर के एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने वाले हैं। ठीक है, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा और ढेर सारी खुशियां अपने आसपास बिखेरिएगा। Good bye and take care.